हलो दोस्तों आप सब कैसे हैं आज सिखाऊंगी न्यू डिजाइन का ब्लाउज ये बहुत ही सौट बना हुआ है ये पहनने में बहुत अच्छा लगेगा और बहुत जली बन जाता है मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें सस्क्राइब करें ज्यादा ज्यादा इस तरह से हम फिंदे डालेंगे 20 तो 20 फिंदे डालेती हूं पिडिका है अब देखें ये वाला लगाए तो इस तरह से नौट लगानी है इस तरह से इसको इस तरह से आम ऊपर की साइट पर खीच लेंगे आप देखें इस वाले फिंदे को एक को हम ने बुन लिया अब यहाँ पर डिजाइन पड़ रही है एक इस से एक इस से यह देखें इसी तरह से सारे फिंदे बिनने एक रेड का बनाऊंगी और एक यलू का सारे फिंदे इसी तरह से बुने जाएंगे तो बुन लेती हूँ फिर इस फिंदे डाल लिये है अब चलाई उल्टी तरब से अब इस वाले फिंदे को तार लिया इस वाले फिंदे को रेड वाले को इस तरह से देखें बाइट वाले को रेड वाइट जो जैसा कलर है उसी कलर से बनाना है उल्टी तरब से हमें सीधा सीधा इस तरह से बुनना है तो मैं बुन लेती हूँ यह देखो इस तरह से हम एक खिंदे को इस तरह से बढ़ा लेंगे एक बढ़ा लिया और इसको इस तरह से साधा साधा बुन लेंगे पूरी रो हम इसी तरह से बुनेंगे उल्टी तरब से उल्टा उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करेंगे इस तरह से हमें फिंदे भी बढ़ाते रहना है, इसमें यह देखा हुम ऊपर की तरफ साफ ले जा रहा है, रेड़ वाली उनको यह देखें, तो दो फिंदे हमने बढा लिए है, दो फिंदे और और बढ़ाऊंगी, तो यह सलाई में चार सलाई बनाऊंगी फिर उसके बाद रेड कलर लगाऊंगी, अब देखें फिर से एक फिंदे को बढ़ाएंगे, इस वाले फिंदे को उल्टा बनाएंगे, अब देखें इदर से, जो हमने यह चोटी वाली डिजाइन डाली, अब फ मैंने बढ़ा की ? तो में बढ़ाई नहीं जोका तैंके नहीं है? जो पेट इसे कर्दूर से बढ़ा है ओदे जो काम, देख इसे नहीं 20 अवह में बढ़ा लिए बढ़ा लिए पूरी रो इसी तरीके से उपर मुड़ों के लिए पट्टी जो गले पट्टी लगती है मुड़ों के पास तो यह देखें इस तरह से हम फिंदे बढ़ाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छै, साथ, आट, नौ, दस, 11 और यह 12 और यह देखें इस तरह से 12 अब सारे फिंदे हम इस तरह से बुन लेंगे ज़ती के लिए finding आप इसी तरह से हम चैर सलाहन निकालेंगे थी ती दो निकाल ली को चार सलाहな और निकालेंगे पिर उसके के बाद हम यह वाली डिजाइन डालते जाएंगे तो मैं ऊपर की यह पट्टियां बना लेती हूँ फिर मैं आपको आंगे का बताती हूँ यह बनेगा इसी तरीके से जब हम फिंदे घटाएंगे फिर मैं आपको बताती हूँ यह देखो हमने बना लिया है अब यहां से यह देखें बार है फिंदे उपर के और हमने पांच फिंदे नीचे से लिए चार बड़ाई हुए एक नीचे से फिंदा तो अब देखें इसको हम उतारेंगे यह गले की तरफ से पट्टी है यह देखें एक कदो करते हुए इस तरह से तो यहां पे हम ग्यारे फिंदे कम करेंगे तेरह फिंदे करने के बाद मैं आपको दिखाती है यह देखो अब चार फिंदे हैं वह हम गले के लिए बनाएंगे इस तरह से हमें उल्टा उल्टा यह चार फिंदे बिनने है यह देखो चार बिन लिए शलाई को इधर किया अब यह हम बाइट वाला कलर लगा लेंगे यह देखें इस तरह से और इसको इस तरह से बनाएंगे यहां पर हम यह दिजाइन डालेंगे चोटी वाली जो डालती आ रही हूं यह देखो मैंने बना लिया है इसको अब मैं इसी तरह से चार पार्ट बनाएंगे आपको अमने एक पार्ट बताया है अब देखें जिस तरह से हमने इधर किया था आपको जब बनाना है एक तरफ इदर बनाना है एक तरफ इदर ऊपर की साइट बनाना है तो इस तरह से यह पार्ट बनते जाएंगे मैं बना लेती हूँ फिर मैं आपको ये देखो इस तरह से अब हम ये गले को बनाएंगी इधर साइड पर तो चार अंगुर इधर साइड बनाऊंगी और चार अंगुर उदर साइड से तो दोनों के बीच में ये जॉइंट हो जाएगा और नहीं तो पूरा बना ले और साइ जब तक कि यह हम चार अंगुर ना बना लें चार अंगुर बनाने के बाद मैं आपको दिखाती हूं कि ये देखो गला मैंने पूरा बना लिया है अब देखें इस तरह से हमें पल्ले को और बनाना है और इसमें इस तरह से हम जोड़ देंगे इह देखो यहां से हम फिंदे उखाएंगे इस तरह से सारे फिंदे इसी तरह से अब देखें इनको जोड़ेंगे यह देखें अब इनको इस तरह से करना है इस तरह से कर दिया और यह देखें पतली सलाई से पतली सलाई से हम इस तरह से जोड़ेंगे इस तरह से इसको जोड़ना है एक बार और देखें इस तरह से जोड़ेंगे तो पता नहीं चलेगा कि कहां से हमने जोड़ा है यह देखें इस तरह से है तो मैं जोड़ लेती हूं कि हमने उतार लिए है अब यहां से हम इसको फसा देंगे यहां से हम इसको यह देखें आवेदा से देखें यहां से बिलकुल पता नहीं चला है कि हमने कहां से जोड़ा है यह देखें तो यह देखें एक पल्ला इस तरह से बनके तयार हो गया इसी तरह से हमें दूसरा भी पल्ला बनाना है तो मैं बना लेती हूं कि हमने यह भी बना लिया और यह देखें पल्ले दोनों बनके कंप्लीट हो चुकी है देखें एक साइट हमने बाइट गला बनाया है और दूसरी साइट रेड गला यह दोनों साइट पे पहनने वाला है और यह 36 नंबर का बिलाज यह बनके तयार हो जया है अब नीचे का हम बाउडर बनाएंगे और बाजू बनेगे तो बाउडर में पहले बनाती हूँ फिर में बाजू बताती हूँ